शुक्र ग्रह को ज्योतिष शास्त्र में धन, सुख, ऐश्वर्य, भोग विलास का कारक ग्रह माना गया है। साथ ही साथ किसी पुरुष के लिए स्त्री सुख और वैवाहिक सुख का कारक भी शुक्र ही है। जन्म कुंडली में जब शुक्र बली होता है तो जातक को समस्त प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं, जातक का वैवाहिक सुख प्राप्त होता है, जातक को स्त्री सुख प्राप्त होता है। किंतु अगर जन्म कुंडली में शुक्र पाप प्रभाव में पीड़ित है अथवा ऋणग्रस्त है तो ऐसे में जातक के समस्त सुखों का नाश हो जाता है। जातक को ना तो स्त्री सुख मिल पाता है, ना वैवाहिक सुख मिल पाता है और ना ही जातक अपने जीवन में ऐश्वर्य व भोग विलास प्राप्त कर पाता है। जन्म कुंडली में शुक्र का बलि होना ही किसी जातक के जीवन में सफलता को इंडिकेट करता है, क्योंकि शुक्र सफलता का और रिवार्ड का कारक ग्रह भी है। जितना किसी जातक की कुंडली में शुक्र बली होगा उतना ही जातक का जीवन सक्सेसफुल होगा, क्योंकि आज के इस भौतिकतावाद के समय में धन सक्सेस की सबसे बड़ी ज़रूरत है। अगर किसी व्यक्ति के पास धन नहीं है तो उस व्यक्ति के पास बाकी कितने भी साधन उपलब्ध क्यों ना हो, जातक आज के समय में सक्सेसफुल नहीं माना जाता। तो ऐसे में जन्म कुंडली में शुक्र का बलि होना अत्यंत आवश्यक है। किंतु कई बार हमारे पूर्व जन्मों के कर्मों के कारण जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त व पापग्रस्त होता है, तो उसके दुष्प्रभाव जातक को अपने जीवन में देखने पड़ते ही पड़ते हैं। आज के इस वीडियो में हम उन ग्रह स्थितियों की बात करने वाले हैं जो ग्रह स्थिति दिखाती हैं कि जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है। उन कारणों की बात करने वाले हैं जिन कारणों के कारण जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त होता है। उन लक्षणों की बात करने वाले हैं जो कि जातक को अपने जीवन में प्रतीत होने पर ये पता चलता है कि जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त हो सकता है। और फिर हम उन उपायों की बात करेंगे जिन उपायों को करके जातक शुक्र के ऋण बंधनों को कम कर सकता है। सबसे पहले हम कारणों की बात कर लेते हैं। ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को स्त्री कारक ग्रह माना गया है, वैवाहिक सुख का कारक ग्रह माना गया है। अगर किसी जातक ने अपने पूर्व जन्मों में किसी स्त्री को कष्ट दिया होता है तो ऐसे में जातक को शुक्र के पाप प्रभाव प्राप्त होते हैं। शुक्र उसकी कुंडली में ऋणग्रस्त हो जाता है। अगर जातक ने अपने पूर्व जन्मों में अपनी पत्नी को धोखा दिया हो या अपनी पत्नी के साथ दुराचार किया हो, व्यभिचार किया हो या फिर अपनी पत्नी को कष्ट दिया हो, तो ऐसे में जातक की जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त हो जाता है और भयंकर स्त्री दोष का निर्माण करता है। लक्षणों की अगर हम बात करें तो जिस जातक की कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त होगा ऐसे जातक का विवाह बहुत देर से होता है या फिर विवाह होने के बाद भी उस जातक को अपने वैवाहिक सुख का लाभ नहीं मिल पाता, अपने वैवाहिक सुख को वो एंजॉय नहीं कर पाता। जातक की पत्नी का स्वास्थ्य अक्सर खराब रहता है। कई बार ये भी देखा गया है कि अगर जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है तो जातक को संतान प्राप्ति में भी बहुत बाधा आती है। जातक का स्पर्म काउंट बहुत ही ज़्यादा कम होता है।
स्त्री जातिका को भी अपने परिवार की स्त्रियों का सहयोग नहीं मिल पाता। अगर किसी स्त्री की कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है तो ऐसी स्त्री का स्वास्थ्य बहुत ही ज़्यादा खराब रहता है। ऐसी स्त्री को अनेक प्रकार के रोग लग जाते हैं। ऐसी स्त्री को कंसीव कई बार नहीं हो पाता है। जिन जातकों की कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त होता है, ऐसे जातकों को दवाइयाँ कई बार काम नहीं करती है। ऐसे जातक अक्सर ये शिकायत करते हैं कि भाई डॉक्टर उनको अच्छी से अच्छी दवाई दे रहा है मगर उनकी बॉडी पर वर्क नहीं कर रही है। जिस स्त्री की कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है, ऐसी स्त्री का हार्मोन, शरीर में हार्मोन्स का बैलेंस बहुत ही डिस्टर्ब रहता है। ऐसी स्त्रियों को अधिकांशतः हार्मोनल इम्बैलेंस की शिकायत रहती ही रहती है। जिन जातकों की, जिन जातिकाओं की कुंडली में शुक्र पाप प्रभाव में है या ऋणग्रस्त है, ऐसे जातक जातिका को आंखों से संबंधित समस्या होती है। ऐसे जातक या जातिका का रेटिना, आंखों का रेटिना कहीं ना कहीं डिस्टर्ब मिलता है, प्रभावित मिलता है। अब हम उन ग्रह स्थितियों की बात करते हैं जो ग्रह स्थिति दिखाती हैं कि जातक की कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है। अगर शुक्र जन्म कुंडली के छठे भाव में बैठा है तो माना जा सकता है कि जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है। जातक ने पूर्व जन्म में ऐसा कोई पाप अवश्य किया है जिसकी वजह से शुक्र ऋणग्रस्त हो गया है, क्योंकि जन्म कुंडली के छठे भाव को ऋण का भाव माना गया है। अगर शुक्र छठे भाव के स्वामी के साथ युति कर रहा है तो शुक्र ऋणग्रस्त हो सकता है। अगर कुंडली के छठे भाव का स्वामी शुक्र को दृष्टि दे रहा है तो शुक्र जन्म कुंडली में ऋणग्रस्त हो सकता है। अगर शुक्र जन्म कुंडली में छठे भाव का स्वामी है और छठे भाव के साथ युति भी कर लेता है, दोनों ही स्थिति अगर बनती है या छठे भाव के स्वामी से दृष्टि पा लेता है तो जन्म कुंडली में शुक्र के ऋण होने की संभावना, stree rin होने की संभावना बनती है। अगर शुक्र जन्म कुंडली में चंद्र और सूर्य के बीच में हेम्ड है, चंद्र और सूर्य के बीच में अगर फंसा हुआ है तो जन्म कुंडली में सूर्य के सॉरी शुक्र के ऋण, stree rin होने की संभावना बहुत ज़्यादा बनती है। अगर जन्म कुंडली में शुक्र शनि और केतु के बीच में हेम्ड है, मंगल और केतु के बीच में हेम्ड है, तो ऐसे में जन्म कुंडली में stree rin शुक्र के ऋणग्रस्त होने की संभावना बहुत ज़्यादा बनती है। ये कुछ ग्रह स्थिति हैं जो कि ये दिखाती हैं कि जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है, किंतु कितना ऋणग्रस्त है, कितना पाप प्रभाव में, ये पूरे horoscope के विश्लेषण के बाद ही पता चलता है। तो अगर आपको ऐसे लक्षण महसूस हो रहे हैं जो कि शुक्र के ऋणग्रस्त होने के हैं या फिर आपकी जन्म कुंडली में ऐसी ग्रह स्थिति बन रही है, तो आप किसी एस्ट्रोलॉजर से परामर्श लेकर उसके लिए समाधान कीजिए। अगर जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त है तो क्या उपाय कर सकते हैं? तो सबसे पहले तो आपको माँ लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए और साथ ही साथ स्त्रियों का सम्मान करना शुक्र के ऋणों को ख़त्म करने के लिए सबसे बेस्ट रेमेडी मानी जाती है, चाहे वो स्त्री आपकी पत्नी हो, चाहे वो परिवार की महिलाएं हों। अगर आप फीमेल हैं तो आप अपने परिवार की महिलाओं का सम्मान कीजिएगा, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दीजिएगा। और अगर आप एक पुरुष हैं तो आप अपनी पत्नी का सम्मान कीजिएगा, उसकी सुनिएगा, वो क्या कह रही है, उसकी बात का मान रखिएगा, उसको जो भी आपसे सुख सुविधा बनती हैं वो आप उसको प्रदान कीजिएगा। शुक्र जब ऋणग्रस्त होता है तो इसका एक लक्षण ये भी होता है कि जातक के पास अगर धन बहुत है तो वो उस धन का उपभोग नहीं कर पाता, जातक को ऐश्वर्य की प्राप्ति नहीं हो पाती। कई बार ऐसा होता है ना, जातक के पास पैसा तो बहुत है, किंतु या तो जातक बहुत ज़्यादा कंजूस हो गया, या फिर जब जातक का उस पैसे का उपभोग करने का समय आया तो जातक उसका उपभोग ही नहीं कर पाया। होता है कई बार है कि जातक बीमार पड़ गया तो ना खाने का रहा ना घूमने का रहा, तो उस पैसे का करेगा क्या। तो इस तरह से भी शुक्र का ऋणग्रस्त होना दिखाता है। अगर जातक के ऊपर बहुत ज़्यादा लोन है, उसके लोन चुकता ही नहीं हो पाते, एक लोन लेता है दूसरा चढ़ जाता है, पैसे की बहुत ज़्यादा तंगी बनी रहती है, तो भी जन्म कुंडली में शुक्र ऋणग्रस्त हो सकता है। तो होपफुली आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो जुड़े रहेगा astro sutra के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।